नमस्कार, जय हिंद। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने चहेते online institute target with Alok में मैं आर कुमार। दोस्तों, कहते हैं तिरंगा हमारे देश की शान है, तभी तो भारत देश महान है। देश सेवा से बड़ा कोई धर्म नहीं, मातृभूमि के लिए जान देना इससे बड़ा कोई कर्म नहीं। साथियों, ये हम सबका नैतिक कर्तव्य है, नैतिक दायित्व है कि देश की प्रमुख धरोहरों को हम बचा के रखें, हम इन्हें संजो के रखें और हमारे देश के जो शहीद हैं, जिन्होंने अपनी कुर्बानियां दी हैं और जो वर्तमान में भी कार्यरत हैं, लगातार हमारे देश की हमारी सुरक्षा कर रहे हैं, उनको सम्मान देना हमारा फर्ज है। आइए आज हम बात करेंगे दैनिक जीवन के विज्ञान की। एक अच्छा सेगमेंट है, हालांकि पहले भी यह आप सभी के बीच रहा, लेकिन आज की क्लास में भी मैं आप सभी को दैनिक जीवन के विज्ञान की कुछ महत्वपूर्ण बातें बताऊंगा। कुछ ऐसी बातें जो आप नहीं भी जानते होंगे, कुछ ऐसी बातें जिन्हें आप जानते होंगे। तो यहाँ पर हम शुरुआत करेंगे दैनिक जीवन में विज्ञान के जिस सेगमेंट की, वो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। शिक्षक भर्ती की कोई परीक्षा हो या अन्य कोई भी एग्जामिनेशन हो, ये हर परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आप सभी को ये लगता है कि हाँ, हमें जॉब करनी है, हमें नौकरी करनी है, तो आप सभी को पढ़ाई करनी ही करनी पड़ेगी। बिना पढ़े, बिना कठिन परिश्रम किए, बिना समय दिए वर्तमान समय में कुछ भी संभव नहीं है। तो आप सभी को निरंतर प्रयास करना पड़ेगा, लगना पड़ेगा, तब जाकर के कहीं आप सफलता के करीब पहुंच पाओगे। तो आइए हम शुरुआत करते हैं दैनिक जीवन में विज्ञान के टॉपिक की। और आज का जो टॉपिक फर्स्ट है वह कह रहा है कि ठंडी के मौसम में प्लास्टिक के पाइप फट जाते हैं, ऐसा क्यों होता है? साथियों, ऐसा एग्जाम्पल देखिए, ऐसी बातें हम देखते हैं कि हमारे घरों में रखे हुए जो प्लास्टिक के बोतल होते हैं, जब उसको अपने हम फ्रीजर में डालते हैं तो हम देखते हैं अगर वो अगर वो बॉटल पूरा भरा हुआ है तो अमूमन ऐसा देखने को मिलता है कि वो बॉटल टूट जाती है। आखिर ऐसा क्यों है, ऐसा क्यों हो, होता है, ये क्यों संभव है? तो हम इस पर भी आप सभी से बातचीत कर रहे हैं।
तो देखिए दोस्तों, कभी-कभी क्या होता है ना, जो पानी होता है, पानी जमने के बाद इसमें इतनी ताकत हो जाती है ना कि पत्थर के चट्टान को तोड़ देता है। जब चट्टानों के नीचे पानी जमता है, जब वहाँ पर वो फ्रिज होता है, जब बर्फ बनता है, तो उस पानी का आयतन जब बढ़ेगा ना, तो आयतन बढ़ने की अवस्था में वह चट्टान टूट जाती है। तो इतनी ताकत होती है जल के अंदर, बर्फ के अंदर। देखिए फिलहाल जो हमारा प्रश्न है, हम प्रश्न पर आते हैं। द्रव हमेशा अन्य जो जल होता है वो अन्य द्रवों से उल्टा व्यवहार करता है। ये भी पॉइंट आपको मेंशन में कर रहा हूँ। कहेंगे कि जल अन्य द्रवों से उल्टा व्यवहार करता है, अन्य द्रवों से उल्टा व्यवहार करता है, व्यवहार करता है। तो आखिर द्रव अन्य जो जल होता है वो अन्य द्रवों से उल्टा व्यवहार क्यों करता है? क्योंकि चार डिग्री सेल्सियस पर, चार डिग्री सेल्सियस पर, चार डिग्री सेल्सियस पर सभी द्रवों का, सभी द्रवों का अगर देखा जाए तो आयतन अधिक होता है और घनत्व निम्न होता है। लेकिन इसका उल्टा जो जल होता है इसका उल्टा व्यवहार करेगा। क्यों करता है? चार डिग्री सेल्सियस पर जल का आयतन ये निम्न हो जाएगा, न्यूनतम हो जाएगा, निम्न होता है और डेंसिटी यानी घनत्व क्या होता है, ये अधिक होता है या अधिकतम होता है, जो भी आप बोल सको, ये अधिकतम होता है। ये जल जो हमेशा उल्टा व्यवहार करता है। इसका मतलब ये है, देखो उल्टा व्यवहार में ही जब ये पानी, जब पानी दोस्तों जब इसका तापमान चार डिग्री सेल्सियस से चार डिग्री सेल्सियस जब नीचे पहुँचता है, तो पानी के तापमान के चार डिग्री सेल्सियस से नीचे पहुँचने पर हम देखते हैं कि इसका जो आयतन होगा, आयतन इसका बढ़ता है। और यही अगर देखा जाए तो इसका घनत्व दोस्तों क्या होता है, ये घटता है। ओके, यहाँ देखिए आयतन बढ़ता है और डेंसिटी उसका डेंसिटी यहाँ पर घटती है। तो अगर देखा जाए तो चार डिग्री सेल्सियस तापमान होने पर जो जल होगा, इस जल का चार डिग्री सेल्सियस से नीचे तापमान होने पर जल का आयतन बढ़ेगा, आयतन बढ़ेगा, ओके, और जो इसकी डेंसिटी होती है दोस्तों क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। अर्थात अगर ये पानी ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर आ जाएगा दोस्तों तो क्या होगा, इसका जो आयतन होगा, इसका आयतन क्या होगा, अधिकतम होगा। और आयतन के विषय में आप जानते हैं दोस्तों आयतन क्या होता है। आयतन को हम कहते हैं लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई। इसका मतलब यह होगा कि इस पानी का आयतन बढ़ेगा, लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई बढ़ेगी। जब ये पानी जमेगा तो इसकी लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई सब बढ़ेगी। इसका मतलब यह है कि यह और भी बड़ा होगा और भी स्थान घेरेगा। जैसे जब आप कपड़े पहनते हो तो जो कपड़े आप पांच वर्ष की उम्र में पहन रहे थे वह कपड़े आप बीस वर्ष की उम्र में जब पहनेंगे तो क्या होगा, आपका आयतन पहले से बहुत बढ़ चुका है, आपकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई बढ़ चुकी है, तो कपड़ा फट जाएगा। ओके दोस्तों, ऐसे ही जब पानी जीरो डिग्री सेल्सियस से नीचे पहुंचता है, अर्थात जब वह जमकर, जब वो बर्फ बनता है तो उसके आयतन में वृद्धि होती है, प्रसार होता है। जब उसके आयतन में वृद्धि होगी, उसके आयतन में प्रसार होगा, तो वृद्धि होने से, प्रसार होने से वह और भी स्थान घेरने का प्रयास करता है। जब पानी का आयतन बढ़ेगा तो यह अधिक स्थान घेरता है, और अधिक स्थान जब घेरेगा तो चाहे प्लास्टिक की पाइप हो, चाहे लोहा हो, चाहे पत्थर चट्टान हो, ये सबको तोड़ के बाहर निकल जाता है। दोस्तों यही कारण है जब पानी जमेगा इसका आयतन बढ़ेगा, यह और स्थान घेरता है, इसमें फैलाव होता है, तो ये प्लास्टिक की पाइप, प्लास्टिक का ढक्कन, चट्टान, ये सब तोड़ देता है। ओके, तो यहाँ पर ये बात आप जानते रहें। आते हैं अपने दूसरे वाले पॉइंट पे। कह रहा है कि एक शीशे के गिलास में ठंडा पानी डालने पर उसके बाहर पानी की बूंदें क्यों इकट्ठा हो जाती हैं। दोस्तों क्वेश्चन ये बहुत अच्छा है, आपने इसका अनुभव जरूर किया होगा। यहाँ देखिए, एक शीशे के ग्लास में ठंडा पानी डालने पर उसके बाहर पानी की बूंदें क्यों इकट्ठा हो जाती है। देखो, चाहे शीशे वाला ग्लास हो या फिर वह स्टील का ग्लास, चाहे धातु ग्लास, कोई भी ग्लास हो, अगर उस ग्लास में ठंडा पानी डालेंगे तो दोस्तों ऐसे में क्या होता है, उस ग्लास के बाहर, उस बोतल के बाहर चारों तरफ देखते हैं कि द्रव की बूंदें जम जाती हैं। इसका देखिए स्पष्ट कारण क्या है साथियों, जब कोई जल, जब कोई जल हम ठंडा करेंगे दोस्तों तो द्रव जो होता है, इस द्रव को जब हम ठंडा करते हैं तो ठंडा होने के बाद, ओके दोस्तों, ठंडा होने के बाद क्या होता है, इस पानी के अंदर, इस पानी के अंदर कुछ क्या होती है, कुछ गुप्त ऊष्मा होती है। इस पानी, ठंडे पानी में कुछ क्या होती, गुप्त ऊष्मा होती है। जैसे आप पढ़ेंगे कि अगर कोई बर्फ है और इस बर्फ को अगर हम बदलेंगे द्रव में, तो इसको द्रव बदलने के लिए हमें 80 कैलोरी, 80 कैलोरी गुप्त ऊष्मा की आवश्यकता होती है। तो यहाँ अगर जब ये जल से वापस ठंडा बनेगा तो इसमें लगभग ये 80 कैलोरी के आसपास गुप्त ऊष्मा रहती है। अब देखिए, जब उस ठंडे पानी को हम पीते हैं तो वह पानी हमारे दांतों को लगता है, क्यों? क्योंकि उसमें गुप्त ऊष्मा रहती है। देखो, जब उस ठंडे पानी को हम भर देंगे किसी बोतल में या किसी ग्लास में अगर हम भर देंगे तो क्या होता है, उस ठंडे पानी की गुप्त ऊष्मा क्या करती है, ठंडे पानी की गुप्त ऊष्मा सबसे पहले इस ग्लास या इस बोतल की जो दीवार होती है उसको ठंडा कर देती है। ओके, अब देखिए क्या हुआ, जब ये दीवार ठंडा ठंडी हो चुकी है तो यहाँ पर इसके आसपास कुछ जलवाष्प होंगी। भाई जलवाष्प का मतलब होता है, आप जानते हैं जलवाष्प तो हमारे पूरे वायुमंडल में विद्यमान है, तो इसके आसपास जलवाष्प होती है। अब होता क्या है, जो यहाँ पर ये ठंडी ऊष्मा इस, इसकी सरफेस पर आई हुई है, वह ठंडी ऊष्मा क्या करती है, वह इन जलवाष्प की बूंदों को, को अपनी ओर अट्रैक्ट करती है, अपनी ओर इनको आकर्षित करती है। चूंकि ये ऊष्मा होती है तो ये अपनी ओर इनको आकर्षित करती है, और जब आकर्षित करती है तो जो जो अभी यहाँ पर जलवाष्प थी, ये जलवाष्प जैसे ही इसकी दीवार पर पहुंचेगी, वह जलवाष्प क्या होगी, पिघल जाएगी। पिघल करके दोस्तों क्या बन जाएगी, वापस वह द्रव बन जाती है। तो ये मत सोचना कि शीशा ये छेद करके पानी, ठंडा पानी बाहर निकलता है, ये गलत बात है। बल्कि ठंडा पानी इसमें जैसे ही भरते हैं, इस ठंडे पानी की जो गुप्त ऊष्मा होती है इस बर्तन की दीवार को ठंडा कर देती है, और ये ठंडे ठंडी जो दीवार होगी ये आसपास उपस्थित जलवाष्प की बूंदों को अपनी ऊष्मा के कारण आकर्षित कर लेगी, और आकर्षित जैसे ही करेगी और जैसे वो जलवाष्प की बूंदें यहाँ पर आएंगी, इसकी दीवारों पर पहुंचती हैं, तुरंत वो जलवाष्प की जो बूंदें होती हैं वह जलवाष्प से द्रव बन जाती है, जल बन जाती है। तो यही हम देखते हैं और कहते हैं कि ये पिघल चुका है। तो दोस्तों इसका सबसे अच्छा जो कारण है वो देखिए आपके सामने है, इसमें होती है गुप्त ऊष्मा। ओके, तो ऐसा हम मैक्सिमम देखते हैं और देखते आते हैं। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर तीन पर आइए देखिए, कह रहा है कि दिन में दैनिक जीवन विज्ञान कह रहा है, दिन में, दिन की रोशनी में गुलाब लाल और हरी पत्ती हरी दिखाई देती है, क्यों? क्वेश्चन बहुत ही शानदार है साथियों। जो प्रकाश का स्पेक्ट्रम होता है, लाइट स्पेक्ट्रम, लाइट स्पेक्ट्रम अगर इसको देखा जाए तो इसमें बहुत सारी किरणें होती हैं। जैसे दोस्तों इसमें होती है गामा, इसमें होगी गामा, उसके बाद होती है अल्ट्रावायलेट, सॉरी दोस्तों गामा के बाद एक्स होती है दोस्तों, एक्स होगी एक्सरे, और एक्सरे के बाद क्या होगी? अल्ट्रावायलेट। उसके बाद दोस्तों क्या होती है? दृश्य प्रकाश होती है, जिसको हम कहते हैं विजिबल लाइट, दृश्य प्रकाश। और दृश्य प्रकाश के बाद अवरक्त, अवरक्त, और अवरक्त के बाद लघु रेडियो, लघु रेडियो, और फिर होती है दीर्घ रेडियो, दीर्घ रेडियो। ओके, लघु रेडियो और दीर्घ रेडियो, ये सभी प्रकाश का स्पेक्ट्रम होता है। लेकिन दुर्भाग्य क्या है, जो हमारी आँखें होती हैं वो प्रकाश के हर स्पेक्ट्रम को देखने में सक्षम नहीं होती। केवल 400 नैनोमीटर से लेकर के ओके 780 नैनोमीटर इतना ही हमारी आँखें देख पाती है। मतलब ये जो प्रकाश ये वाला होता है, हमारी आँखें केवल दृश्य प्रकाश में देख पाती हैं, बाकी सब प्रकाश है। अब जो दृश्य प्रकाश होता है दोस्तों, इसमें सात रंग होते हैं। क्या क्या होगा इसमें? आर होगा मतलब रेड होगा, ऑरेंज होगा, येलो होगा, ग्रीन होगा, ब्लू होगा, इंडिगो होगा और वॉयलेट। तो साथियों इसमें क्या देखिए, इसमें कुल सात रंग होते हैं, violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड। तो इसमें सात रंग होते हैं। देखिए जो रंग हमारी आँखों में आएगा हम उसी रंग को देख पाते हैं। दरअसल जब प्रकाश ये होता है, ये प्रकाश क्या करेगा, इस पुष्प पर, इस गुलाब पर सातों रंग पड़ते हैं। सातों रंग मतलब श्वेत प्रकाश पड़ेगा, दृश्य प्रकाश पड़ेगा, इस पर सातों प्रकाश पड़ेंगे, चाहे वो कोई भी हो। बट देखना यह है कि ये क्या करता है, ये सभी प्रकाश को, सभी प्रकाश इसके ऊपर पड़ते हैं, बट ये क्या करेगा, ये सबको अवशोषित कर लेगा। हमारी आँखों में केवल ये क्या करता है, रेड प्रकाश, यानी रेड जो है, जो लाल प्रकाश होता है, यही हमारी आँखों में ये परावर्तित करेगा। हमारी आँखों में केवल लाल प्रकाश भेजता है। तो हमारी आँखों में जिस रंग का परावर्तन होगा, जिस प्रकाश का परावर्तन होगा, हम वही देख पाएँगे। सेम प्रक्रिया देखो यहाँ पर दोस्तों होती है। यहाँ पर भी क्या होता है, जो पत्तियाँ होती हैं, इन पत्तियों पर, इन पत्तियों पर भी सभी प्रकाश पड़ेगा, सभी प्रकाश, ऑरेंज है चाहे रेड हो, येलो हो, ग्रीन हो, ब्लू हो, इंडिगो हो या फिर वॉयलेट हो, इन पत्तियों पर भी सारा प्रकाश पड़ता है। बट जो पत्तियाँ होती हैं, ये सात में से छह प्रकाश को अवशोषित करके जो सातवां होता है ग्रीन, उसको हमारी आँखों में दोस्तों क्या करती हैं, ये परावर्तित कर देती हैं। जब हमारी आँखों में ग्रीन कलर आता है तो पत्तियाँ हमको ग्रीन दिखाई देती हैं। ये बात भी अपने संज्ञान में आप रखिएगा। बट अगर यहाँ पर एक काम किया जाए, अगर हम यहाँ पर जो गुलाब है, अगर इस गुलाब पर अगर हम लोग श्वेत प्रकाश ना भेज कर, करके अगर इस गुलाब पर हम लोग क्या करें, अगर ग्रीन प्रकाश भेजें तब क्या होगा दोस्तों? अगर ग्रीन प्रकाश भेजेंगे, ग्रीन लाइट भेजेंगे तो ये गुलाब क्या करेगा, काला हो जाएगा। क्यों? क्योंकि गुलाब जो रंग हमारी आंख में भेजता है वह रंग इसको नहीं मिल रहा है। अगर इस पर हम ग्रीन भेजेंगे तो भाई ग्रीन को तो ये क्या करता है, ये ग्रीन को एब्जॉर्ब कर लेगा और किसी रंग का परावर्तन हमारी आंखों में नहीं करेगा, ये हमको काला दिखाई देगा। ठीक प्रक्रिया वैसे ही अगर हम इस गुलाब की पत्ती पर अगर हम रेड प्रकाश भेजें तो जाहिर सी बात है यह पत्ती भी हमको काली दिखाई देगी। क्यों? क्योंकि पत्ती जो होती है केवल ग्रीन रंग का परावर्तन करती है, बाकी छह रंग का अवशोषण कर लेती है। उन छह अवशोषित रंगों में लाल रंग भी है, तो पत्ती लाल को एब्जॉर्ब कर लेगी, हमारी आंखों में परावर्तित नहीं करेगी, तो पत्ती हमें काली दिखाई देती है। ठीक वैसे अगर कोई वस्तु आपको सफेद दिखाई देती है तो इसका मतलब यह है कि वह सफेद वस्तु ने क्या किया है, इन सातों रंगों को, इस श्वेत प्रकाश को आपकी आंखों में भेज दिया है। ओके, और अगर कोई वस्तु काली दिखाई पड़ती है तो इसका मतलब यह है कि उस वस्तु ने क्या किया है, आपकी आंखों में किसी रंग को नहीं भेजा है। तो ये कॉन्सेप्ट भी आप समझ सकते हो अच्छे से। आगे बढ़िए। अब यहां पर कहेंगे कि लकड़ी के लकड़ी के टुकड़े की तुलना में लोहे का टुकड़ा सर्दियों में अधिक ठंडा और दोस्तों गर्मियों में अधिक गर्म होता है। देखिए चालकता के आधार पर पदार्थों को कई भागों में बांटा गया दोस्तों, जैसे कि किसी को कहा गया है चालक यानी कंडक्टर, दोस्तों किसी कहा गया है अचालक मतलब इंसुलेटर, और कोई इसमें होता है अर्धचालक और कोई होता है अतिचालक, कोई होता है अतिचालक। मतलब कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जो ऊष्मा का स्थानांतरण बहुत अच्छे से करते हैं, कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जिसमें ऊष्मा के कारण वो गर्म ठंडे नहीं होते हैं। ऊष्मा जो देखो ऐसे पदार्थ जो ऊष्मा पाकर भी ठंडे गर्म नहीं होंगे उनको हम ऊष्मा का कुचालक कहते हैं या उनको अचालक कहते हैं, उनको हम कहते हैं इंसुलेटर। लेकिन जो पदार्थ ऊष्मा पाकर के ठंडे गर्म हो जाते हैं उनको हम कहते हैं चालक, यानी उनको हम कहते हैं हीट के गुड कंडक्टर। और ऐसे पदार्थ जो सामान्य अवस्था में ऊष्मा के चालक नहीं होते, लेकिन कुछ ठंडा गर्म करने पर, तापमान बढ़ाने पर या फिर कुछ मिलाने पर अगर वो चालक हो जाए तो उनको बोलते हैं अर्धचालक। कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जो जरा सा धूप मिल अगर उनको मिल जाए तो बहुत जल्दी गर्म हो जाते हैं। ओके, तो दोस्तों यहां पर देखिए हम दो बातें करेंगे, एक बातें करेंगे चालक की और एक अचालक की। तो कहेंगे वे पदार्थ जो ऊष्मा पा करके बहुत जल्दी ठंडे और गर्म हो जाते हैं वो चालक होते हैं। तो दोस्तों यहाँ जो लोहे की कुर्सी है ना, ये चालक है, ये होती है good conductor of heat. Okay, अब यहाँ जो लकड़ी वाली कुर्सी है, जो लकड़ी वाला गुटका है, ये क्या है, ये अचालक है, mean bad conductor of heat. तो अब देखिए अगर ठंडी या गर्मी हो, अगर इसको हम रख देंगे बाहर तो होता यह है कि यह ऊष्मा को अवशोषित नहीं कर पाती दोस्तों। यह जो है कभी भी ऊष्मा को यह अवशोषित नहीं कर पाएगी, इसमें ऊष्मा नहीं पहुँचती है। ओके, नहीं पहुँचती है, यह बहुत देरी में पहुंचेगी, बहुत धीरे धीरे पहुंचेगी। और यही अगर देखा जाए, जो ये लोहे वाली कुर्सी दोस्तों, ये हीट को, ये ऊष्मा को बहुत तेज एब्जॉर्ब करती है, बहुत तेज ऊष्मा को ये अवशोषित करेगी। क्यों? क्योंकि ये चालक है, चालक मतलब इसमें ऊष्मा चलती है, तो ये हीट को, ये ऊष्मा को बहुत जल्दी अवशोषित करती है, एब्जॉर्ब करती है। ऊष्मा को अवशोषित करके ये ठंडी में बहुत जल्दी क्या होगी, ठंडी हो जाएगी, और गर्मी में बहुत जल्दी क्या होगी, गर्म हो जाएगी। तो हम इसके बारे में यह कह सकते हैं कि यह ठंडी में बहुत जल्दी ठंडी और गर्मी में गर्म हो सकती है। क्यों? क्योंकि यह चालक होती है दोस्तों। ध्यान देना, सबसे तेज चालक क्या होता है, चांदी होता है दोस्तों। चांदी के बाद क्या है, तांबा है, तांबा दोस्तों, तांबा के बाद क्या होता है, सोना होता है, गोल्ड है। फिर क्या है, एल्यूमिनियम होता है। ये सारे पॉइंट दोस्तों इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। जो चालक होगा वो जल्दी से ऊष्मा ग्रहण कर लेता है। आगे फाइव नंबर है, कह रहा कुछ जानवरों की आँखें रात में क्यों चमकती हैं। दोस्तों आपने देखा होगा कभी-कभी जब रात रात में आप उठते हो तो हो सकता है इनको देख के आप डर भी जाते होंगे। ऐसा क्यों? क्योंकि कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जिनकी आँखें नेचुरली चमकती रहती हैं, जैसे बिल्ली हो गया, सियार है, है ना, या लॉयन है, टाइगर है, ठीक है दोस्तों। तो ये ऐसे एनिमल्स होते हैं, कुछ पक्षियाँ भी ऐसी होती हैं जिनको देख करके हम डर जाते हैं। भेड़ भेड़िया है, गीदड़ है, सियार है, बिल्ली है, लोमड़ी है, शेर है, टाइगर है। जब इनको रात में हम देखते हैं तो इनकी आँखें बहुत अजीब चमकती हैं। कुछ तो कहते हैं भैया भूत लग रहा है, क्या लग रहा है, कोई भूत डर, हमको डरा रहा है। ऐसा नहीं दोस्तों, आप यहाँ पर देख रहे हैं, आपके सामने विजिबल है, इसकी आँखें रात में किस प्रकार से चमक रही हैं। तो इसकी जो आँखें होती हैं इनमें कुछ विशेष प्रकार के दोस्तों क्या होते हैं, पदार्थ होते हैं, और उन्हीं पदार्थों की अपेक्षा ये रात में ब्लैक एंड व्हाइट देखते हैं, बहुत साफ और ब्लैक एंड व्हाइट देखते हैं। ध्यान देना, रात में हालाँकि हम लोग भी ब्लैक एंड व्हाइट ही देखते हैं, लेकिन अगर हमें प्रकाश मिल जाए तो हमारी आँखें जो होती हैं उस दृश्य प्रकाश की उपस्थिति में सातों रंगों को देख पाती हैं। लेकिन प्रकाश की उपस्थिति हो या ना हो दोस्तों, यहाँ जो ये एनिमल्स हैं इनको रात में बहुत ही क्लियर विजिबल होता है ब्लैक एंड व्हाइट। यानी कि जैसे अगर हम किसी चीज को स्कैन करते हैं या कभी हम लोग अगर फोटोकॉपी निकलवाते हैं तो वह ब्लैक एंड व्हाइट निकलता है, बिल्कुल इन, उनको ऐसा दिखाई पड़ता है और बहुत क्लियर। कुछ जंतु तो ऐसे हैं जैसे टाइगर वगैरह जो हमसे छह गुना तेज रात में देख पाते हैं। तो अगर मैं आपसे बात करूँ यहाँ पर इसके विषय में, तो दोस्तों होता क्या, देखिए इनकी आँखों में, इनकी आँखों में होता है टेपिटम टैपिटम ल्यूसिडम, ल्यूसिडम। तो यह एक ऐसा पदार्थ है और इस पदार्थ के होने से, टैपिटम ल्यूसिडम के होने से जो जानवर होते, जो जंतु होते हैं, इनकी आँखें रात में बहुत तेज चमकती हैं, बहुत ही तेज चमकती हैं इनकी आँखें। हम समझ गए ना? और देखिए इसके बाद एक होता है जुगनू। जुगनू को आपने कई बार देखा होगा। जो जुगनू है जब रात में उड़ता है दोस्तों, तो जुगनू जो होता है इससे एक लाइट निकलती है। हम इन सबको बोलते कि प्रकृति की सुंदरता को ये बढ़ा देते हैं। जुगनू है, तितलियाँ हैं, हालाँकि तितलियाँ नहीं चमकती हैं, लेकिन जो तितली के पंख होते हैं बहुत रंग बिरंगे होते हैं, जिससे, जिससे कि इनकी सुंदरता बढ़ जाती है। लेकिन अगर यहाँ जुगनू को हम देखें तो जुगनू एक ऐसा एनिमल, एक ऐसा जो है इंसेक्ट है कि जो नेचुरली चमकता रहता है और दिन रात दोनों चमकता है ये। लेकिन दिन में हमको ये स्पष्ट दिखाई नहीं पड़ता है, रातों में हमको ये दिख जाता है। अगर मैं आप सभी से बात करूँ जुगनू की, तो दोस्तों जुगनू में क्या होता है, ल्यूसीफेरस होता है, ल्यूसीफेरस नामक एंजाइम। दोस्तों इसी ल्यूसीफेरस के कारण जो जुगनू होता है यह रात में चमकता है। ये बातें भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप नोट करते हुए आगे चलेंगे। आगे देखते हैं, दिया है जब जल के ऊपर तेल की परत फैल जाती है तो रंगीन दिखाई देती है। दोस्तों ऐसा क्यों होता है? ओके, अब देखिए यहाँ पर कह रहा है, देखो सबसे पहली बात यह है कि जल के ऊपर तेल की परत क्यों फैलती है। दोस्त हम एक चीज पढ़ते हैं, पृष्ठ तनाव, पृष्ठ तनाव जिसको हम कहते हैं सरफेस टेंशन। दोस्तों सरफेस टेंशन क्या होता है? अगर मैं सरफेस टेंशन की आप सभी से बात करूँ तो कहते हैं द्रव का स्वतंत्र पृष्ठ हमेशा तनाव की स्थिति में रहता है। द्रव का स्वतंत्र पृष्ठ सदैव तनाव की स्थिति में रहता है और कम से कम स्थान घेरने की प्रवृत्ति रखता है, ठीक है। और द्रव के स्वतंत्र पृष्ठ के इसी तनाव को हम पृष्ठ तनाव कहते हैं। ओके, अब अगर हम यहाँ पर आप सभी से आगे बातचीत करें तो दोस्तों होता ये जो सरफेस टेंशन होता है वह अशुद्धि, जो अशुद्धि तो होती है, अगर यहाँ देखा जाए तो, अगर यहाँ पर देखा जाए तो जो पृष्ठ तनाव होता है, सरफेस टेंशन जो होता है, यह क्या होगा, यह अशुद्धि के व्युत्क्रमानुपाती होता है। ओके, यानी हम कह सकते हैं कि अगर हम लोग अशुद्धि मिलाएँ तो अशुद्धि मिलाने पर जो जल का सरफेस टेंशन होता है दोस्तों वह कम हो जाता है।
देखो जैसे ही हम तेल डालते हैं, जैसे ही हम तेल डालते हैं कहां पर, जल की सरफेस पर दोस्तों, तो जल की सरफेस पर जो पृष्ठ तनाव की पतली झिल्ली होती है, ये पतली झिल्ली टूट जाती है और जो तेल होता है इस जल की सरफेस पर फैल जाता है दोस्तों। क्यों? क्योंकि देखिए जो तेल होता है कभी भी ये जल में पूरी तरह से नहीं मिलता है। जो तेल होता है ये जल में पूरी तरह से नहीं मिलता है दोस्तों। दरअसल क्या होता है, जो जल के अणु होते हैं, जो जल के अणु होते हैं, इन्हीं अणुओं के बीच जो तेल की, जो तेल के अणु होते हैं वो घुस जाते हैं। जब तेल के अणु इन जल के अणुओं के बीच घुस जाते हैं तो घुस करके सरफेस टेंशन को तोड़ देते हैं, कम कर देते हैं, और वही अणु उस जल के साथ तैरते हैं, वे हमको रंगीन दिखाई देते हैं। इस बात को आप विशेष तौर पर ध्यान दीजिएगा। ओके, तो आते हैं नंबर सेवन पर। चलिए, रेफ्रिजरेटर में भोजन ताजा क्यों रहता है? हम सभी के घर में दोस्तों रेफ्रिजरेटर जरूर होता है। क्यों? क्योंकि सब्जियां हैं, फ्रूट्स हैं, या कुछ मान लीजिए पैकेजिंग मटेरियल होता है, तो उसको खराब होने से बचाने के लिए हमारे घर में फ्रिज जरूर होती है। अगर आप सभी से मैं यहां पर आगे बात करूं तो इसको ध्यान से देखिए आप लोग, जो फ्रिज होता है दोस्त, यह एक निश्चित तापमान पर वाष्पन की क्रिया पर यह काम करता है। इसमें दोस्तों तापमान हमेशा निश्चित रहता है, हालांकि तापमान को आप मौसम के अनुसार कम या अधिक भी कर सकते हैं। तो अगर इस पर ध्यान दिया जाए, अगर इसको देखा जाए दोस्तों, तो क्या होता है, जो यहाँ गैस, इसमें गैस कौन सी होती है दोस्त, इसमें गैस हम कौन सी भरेंगे, या पॉइंट ये बनता है कि इसका तापमान क्या होता है दोस्त, ताप, इसका तापमान क्या होता है दोस्तों, या फिर इसमें क्या होगा, तो इसमें वाष्पन होता है, वाष्पीकरण की इसमें विधि होती है। ओके, आप देखिए दोस्तों यहां पर कहेंगे इसमें गैस होती है फ्रीऑन, तो इसमें हम लोग फ्रीऑन गैस डाल देते हैं और तापमान इसका होता है अप्रोक्सीमेटली 4 डिग्री सेल्सियस। ओके, अब तापमान 4 डिग्री सेल्सियस क्यों होता है, हम देखते हैं कि भाई हमें केवल स्पेसिफिक वेदर में ही फ्रिज की आवश्यकता पड़ती है, ठंडी में कौन इस्तेमाल करता है, ठंडी में तापमान तो वैसे भी कम रहता है। तो यहां पर देखें दोस्तों ये तापमान बहुत कम है, कहेंगे कि कम तापमान पर, कम तापमान पर भोजन को, भोजन को खराब करने वाले, करने वाले सूक्ष्म जीव निष्क्रिय हो जाते हैं, निष्क्रिय हो जाते हैं।
हो जाते हैं। तो ये बात बहुत विशेष है और इस विशेष बात पर आप विशेष गौर भी करेंगे। कहते हैं कि अगर तापमान ज़्यादा होता है, अगर तापमान ज़्यादा होता है दोस्तों, तो जो सूक्ष्म जीव होते हैं जैसे कि फंजाई या बैक्टीरिया, तो फंजाई या बैक्टीरिया जो होते हैं, तो इन अगर तापमान ज़्यादा होता है तो ये बहुत एक्टिव रहते हैं और एक्टिव रह करके ये हमारे फ़ूड मटेरियल को दूषित कर देते हैं, जिससे फ़ूड पॉइजनिंग हो जाती है। लेकिन जब तापमान कम करते हैं तो चाहे वो कोई फंजाई हो या कोई दोस्तों यहाँ पर बैक्टीरिया हो या कोई भी सूक्ष्म जीव होता है, ये सब नष्ट हो जाते हैं या ये सब निष्क्रिय अवस्था में पहुँच जाते हैं और ये हमारे भोजन को डिकम्पोज नहीं कर पाते। ओके, तो दोस्तों यही कारण है कि भोजन क्या होता है, इसमें ताजा बना रहता है। तो आइए आगे बढ़ते अपने अगले पॉइंट पर, देखते हैं अगला पॉइंट कौन सा है। अगला पॉइंट कह रहा है कि खतरे के सिग्नल में लाल रंग का प्रयोग क्यों करते हैं। ये हमारा अगला पॉइंट है कि खतरे के सिग्नल में हमेशा लाल रंग का ही प्रयोग क्यों करते हैं। अगर मैं आप सभी से इस प्रश्न पर बातचीत करूँ तो दोस्तों बहुत ही अच्छा प्रश्न है, एक समझने वाला प्रश्न है। दोस्तों यहाँ पर देखिए एक वैज्ञानिक थे, उनका नाम था doctor C V Raman. C V Raman दोस्तों सीवी रमन साहब ने इनको एक बार पुरस्कार देने के लिए किसी शोध पर बुलाया गया था ब्रिटिश रॉयल सोसाइटी में। ये अवार्ड लेने जा रहे थे पानी वाली जहाज से। तो इन्होंने देखा कि जो समुद्र का जल है वो नीले रंग का है। तो ये बहुत लगे सोचने कि यार हमने पढ़ा कि जल रंगहीन, गंधहीन, स्वादहीन होता है, तो आखिर ये जल नीला क्यों है? उन्होंने बहुत कोशिश की जानने की, पर वो उस समय जान नहीं पाए। उन्होंने कहा मैं लंदन से जब वापस आऊँगा तो मैं इस गुत्थी को सुलझाऊँगा और पूरा मैं जानने का प्रयास करूँगा। तो साथियों हुआ भी देखिए यही, जब वो आते हैं लंदन से वापस लौट करके तो इन्होंने शोध किया और पाया, इन्होंने पाया कि हमारे वायुमंडल में बहुत सारे धूल के कण हैं और जैसे ही दृश्य प्रकाश, जैसे दोस्तों क्या होता है, दृश्य प्रकाश जो सूर्य से निकलता है या दृश्य प्रकाश जैसे ही हमारे पृथ्वी के वायुमंडल में आता है, यहाँ पर बहुत सारे धूल के कण हैं और प्रकाश जैसे ही इन धूल के कणों पर पड़ता है, यह तुरंत क्या होता है, परावर्तित होकर के हर दिशा में फैल जाता है। ये हर दिशा में फैल जाता है। तो प्रकाश के कणों का सब दिशाओं में जो फैलना होता है, इसी को हम कहते हैं प्रकाश का प्रकीर्णन। प्रायः हम देखते हैं जो जिस प्रकाश की वेवलेंथ सबसे ज्यादा होती है वह सबसे कम फैलता है और जिसकी वेवलेंथ सबसे कम होती है वो बहुत तेज फैलता है। दोस्तों यहाँ जो वॉयलेट है इसकी वेवलेंथ होती है 4300 टू 4000 एंगस्ट्राम, ओके। और यहाँ जो रेड होता है इसकी होती है 7800 से लेकर के 6000 एंगस्ट्राम।
या 6400 होती है दोस्तों। यहाँ पर देखिए इतना। तो सबसे अधिक जो वेवलेंथ है वह होती है रेड की, और सबसे कम वेवलेंथ किसकी होती है? वॉयलेट की होती है। तो सबसे तेज कौन फैलेगा? वॉयलेट। सबसे कम कौन फैलता है? रेड। जो सबसे तेज फैलेगा पूरा बिखर जाएगा और आपको एक स्पॉट पर दिखाई नहीं पड़ेगा। लेकिन जो सबसे कम फैलता है वो सबसे कम बिखरता है, तो वह एक ही स्पॉट पर आपको दिखाई पड़ेगा, वो कभी भी फैला दिखाई नहीं पड़ता है। होता यही दोस्तों। अब यहाँ पर जो ये लाल रंग होता है यह नहीं फैलता है, यह एक ही स्पॉट पर रहता है। इट मीन यह दूर से हमें बहुत ही क्लियर दिखाई पड़ता है, यह दूर से हमें अस्पष्ट दिखाई पड़ जाता है। कारण यही है कि दूर से अस्पष्ट दिखाई पड़ने के कारण दुर्घटनाएँ नहीं होती, इसीलिए इस रंग का प्रयोग सिग्नल में करते हैं, चाहे वो रेलवे ट्रैफिक सिग्नल हो या दोस्तों या फिर जो परिवहन होता है, जैसे कि जो सड़क परिवहन होता है उसमें, तो सड़क परिवहन में, वायुयान के परिवहन में, जल परिवहन में दोस्तों, या फिर रेल परिवहन में, हर जगह आप देखेंगे जो खतरे का सिग्नल होता है वहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, वहाँ हम लोग रेड लाइट का यूज़ करते हैं। ये बातें आपके संज्ञान में होनी चाहिए। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहा है किसी पेय पदार्थ को ठंडा करने के लिए उसमें बर्फ डालते हैं। दोस्तों फिर वही बात देखिए, मैंने आप सभी शुरू में कहा था कि जब कोई जब कोई ठोस हो और अगर इस ठोस को निश्चित तापमान पर हमें द्रव में बदलना है, द्रव में, तो साथियों यह जो है निश्चित तापमान अर्थात यह होता है ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर। और कहते हैं किसी ठोस को जब हम द्रव बदलते हैं तो हमें 80 कैलोरी प्रति ग्राम प्रति ग्राम डिग्री सेल्सियस क्या होती है, हमें ऊष्मा की आवश्यकता होती है। तो अगर एक ग्राम आपके पास बर्फ है दोस्तों, कहते हैं अगर मान लीजिए अगर आपके पास क्या है, अगर आपके पास एक मोल कितना, अगर एक ग्राम बर्फ है, एक ग्राम अगर आपके पास बर्फ है, तो इस एक ग्राम बर्फ को अगर आपको चेंज करना है किसमें, द्रव में, तो साथियों इसके लिए आपको 80 कैलोरी, 80 कैलोरी क्या होगी, ऊष्मा चाहिए। तो यानी कि बर्फ में क्या होती है, छिपी हुई ऊष्मा होती है। बर्फ में क्या होती है, गुप्त ऊष्मा होती है। इसीलिए जब इस बर्फ को, जब इस बर्फ को हम डालते हैं पानी में, तो उस बर्फ की जो छिपी हुई ऊष्मा होती है ये पानी में पहुँच जाती है और भैया पानी में पहुँच करके पानी को ठंडा कर देती है। बहुत इजी, बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, ये जानना आपके लिए बहुत जरूरी साथियों। चलिए आगे बढ़िए। अब कह रहा है कि कुएँ का पानी सर्दी में गर्म और गर्मी में ठंडा क्यों रहता है। ये कॉन्सेप्ट हमने बहुत ही फील किया है इसको कि जब हम ठंडी में नहाते हैं तो पानी हमें गर्म मिलता है और ग-, जब गर्मी में नहाएँगे तो पानी ठंडा मिलता है। ऐसा क्यों? क्योंकि जो पानी होता है साथियों वह कहाँ से आता है, वह होता है भूमिगत जल।
वह होता है भूमिगत जल होता है, मतलब वह अंडरग्राउंडेड वाटर होता है। ओके, आप सबको पता होगा कि जो पृथ्वी के बाहर का तापमान है दोस्त, जो हमारे वायुमंडल का तापमान है, ये क्या होता है, यह मौसम के आधार पर, ऋतुओं के आधार पर घटता बढ़ता रहता है। जब ठंडी का मौसम आता है तो आप देखते हैं तापमान क्या होता है दोस्तों, सर्दी के मौसम में, सर्दी में हम देखते हैं तापमान जो होता है वह जीरो डिग्री सेल्सियस से लेकर के मुश्किल से दस डिग्री सेल्सियस तक रहता है ठंडी के मौसम में। लेकिन अगर देखा जाए गर्मी में तापमान की, तो दोस्तों जो गर्मी का तापमान होता है वह लगभग क्या होता है, तीस डिग्री सेल्सियस से लेकर के पैंतालीस डिग्री सेल्सियस तक दोस्तों पहुंच जाता है। लेकिन कहा गया है, बताया गया है कि जो भूमिगत, जो पृथ्वी के अंदर तापमान वह होता है लगभग दोस्तों कितना, लगभग होता है पांच डिग्री सेल्सियस से बारह डिग्री सेल्सियस दोस्तों, ऐसा कहा गया है दोस्तों। यह भी कहा गया है यह हो, कितना होता है, यह होता है लगभग जो है बारह डिग्री सेल्सियस, लगभग क्या बोला गया है, लगभग होता है बारह डिग्री सेल्सियस। और तापमान ये दूरी के अनुसार, तापमान ये गहराई के अनुसार बढ़ता रहता है। ध्यान देना, जितनी पृथ्वी में गहराई में जाओगे ना, तापमान उतना ही बढ़ता है, ये भी ध्यान देना। तो दोस्तों औसत तापमान बताया गया है जहां से हम पानी प्राप्त करते हैं, कहा गया है बारह डिग्री सेल्सियस। तो अगर ठंडी के मौसम में अगर आप पानी निकालोगे तो ठंडी में तापमान कितना है, जीरो डिग्री सेल्सियस से दस डिग्री सेल्सियस, और अंदर तापमान कितना है, बारह डिग्री सेल्सियस। तो जाहिर सी बात है जो अंदर का पानी होगा कैसा रहेगा, वो वो गर्म होता है। तो ठंडी में पानी हमको गर्म इसीलिए मिलता है। और अगर देखा जाए गर्मी के मौसम में भाई, तो तापमान तीस से पैंतालीस पहुंच जाता है, बट जो पानी अंदर होता है उसका तापमान कितना है, बारह डिग्री सेल्सियस के बराबर ही है। तभी तो कहते हैं गर्मी में क्या होता है, ठंडा पानी, और ठंडी में क्या होता है, गर्म पानी। तो बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, ये आप समझ चुके होंगे। आगे कह रहा है कि एक तेज तूफान से पहले बैरोमीटर का पारा तेजी से नीचे क्यों चढ़ता है। साथियों आप सभी ने वायुमंडलीय दाब तो पढ़ा होगा, अगर नहीं पढ़ा होगा तो यहां पर देख लीजिए, वायुमंडलीय दाब, वायुमंडलीय दाब। दरअसल दोस्तों क्या होता है, जो हमारा वायुमंडल है ये गैसों के आवरण से बना हुआ है। तो गैसों के जो गैस होती, गैसों से हमारा क्या दोस्त बना हुआ, वायुमंडल बना हुआ है, या गैसों से वायु बनी हुई है और वायु से हमारा वायुमंडल बना हुआ है। जो हमारे पृथ्वी के चारों तरफ फैले हुए गैसों का आवरण है, इसी को हम वायुमंडल कहते हैं। और अगर मैं आप सभी से वायुमंडल की बात करूं तो एक विशेष बात जानना मत भूलना, जो हमारा वायुमंडल होता है, जो हमारा एटमॉस्फेयर होता है, दोस्तों उसका जो प्रेशर होता है बहुत ज़्यादा होता है। आपको पता होगा जो दाब है दोस्तों, इसको मापने के लिए क्या होता है, हम लोग मापन हेतु क्या करते हैं, यहाँ पर इस्तेमाल करते हैं बैरोमीटर का। किसका? बैरोमीटर का दोस्तों। इसका मात्रक क्या दोस्तों होता है, ये होता है बार, और जो एक बार होता है ten to the power five pascal के बराबर होता है। ये बात भी ध्यान देना आप लोग। अब ये जो बैरोमीटर होता है, यंत्र होता है, इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम लोग पारे का इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों प्रायः क्या होता है, ऊंचाई पर जाने के बाद वायु दाब कम हो जाता है। मतलब ऊंचाई पर क्या होगा, ऊंचाई पर, ऊंचाई पर वायु दाब कम होता है। भाई ऊंचाई पर वायु दाब का मतलब क्या होता है, जो वायु होती है दोस्तों वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर जो है वायु दाब घट जाता है। जब वायु दाब घट जाएगा तो जो गैसें होती हैं बहुत तेज चलती हैं, बहुत तेज, जो हवाएँ होती बहुत तेज चलती हैं। यानी ऊंचाई पर वायु दाब कम रहता है, हवाएँ बहुत तेज चलती है। यहाँ पर क्या है, वायु दाब ज़्यादा है और हवाएँ बहुत कम चल रही है। कहते हैं कि जो हमारा वायुमंडल है लगभग हमारे ऊपर, लगभग हमारे ऊपर यह 16,000 किलोग्राम का दाब डालता है, लेकिन हमारी बॉडी के अंदर ब्लड प्रेशर है, रक्त दाब है, जो इस वायु दाब को बराबर कर देता है। बता दें आप सभी को कि जब ऊंचाई पर जाते हैं तो वायु दाब घट जाता है। जो हमारे ऊपर इतना वायु दाब पड़ रहा है ये ऊंचाई के साथ कम हो जाता है। इसलिए जो ब्लड प्रेशर के पेशेंट होते हैं उनको हवाई जहाज़ में यात्रा करने के लिए मना करते हैं, क्योंकि यहाँ पर तो मान लीजिए दोनों का दाब बराबर है, लेकिन जैसे ऊंचाई पर जाएँगे, प्लेन ऊंचाई पर जाता है तो वहाँ पर वायु दाब कम हो जाएगा और आपकी बॉडी का जो ब्लड प्रेशर वो बढ़ जाता है, तो ब्लड बाहर निकल जाता है नाक से, इसलिए मना करते हैं। तो दोस्तों यहाँ देखिए क्या होता है, ऊंचाई पर जब वायु दाब कम होगा तो हवाएँ बहुत तेज चलती है। ओके, वही प्रक्रिया, वही प्रक्रिया यहाँ होती जब, जब धरती पर, जब हमारे वायुमंडल, जब हमारे नीचे यहाँ सरफेस पर जब आंधी तूफ़ान आता है तो दोस्तों आंधी तूफ़ान आने से क्या होता है, वायुमंडलीय दाब क्या होता है, कम हो जाता है। और जब आंधी तूफ़ान आएगा इसका मतलब वायु पर दाब नहीं है, यानी वायु दाब क्या हो गया, कम हो गया। और जैसे ही वायु दाब कम होता है, जैसे ही वायु दाब कम होता है, जो पारा होता है वायु दाब कम होने से बहुत नीचे चला आता है। अगर पारा धीरे धीरे ऊपर जाता है तो मौसम साफ़ रहेगा, और अगर धीरे धीरे नीचे आता है तो क्या होगा, तब जो है वर्षा होने की संभावना व्यक्त की जाती है। चलिए आगे। साफ़ तौलिया शरीर का पानी सोख लेता है, परंतु गंदा तौलिया नहीं सोख पाता है, क्यों? यहाँ पर तौलिए की बात कर रहा है दोस्तों। आपने सुना होगा कैपिलरी एक्शन, जिसे हम कहते हैं केशिकत्व।
तो दोस्तों क्या होता है केशिकत्व? अगर मैं आप सभी से केशिकत्व की बात करूं तो केशिकत्व एक ऐसी घटना होती है, एक ऐसी प्रवृत्ति होती है जिसमें पतली पतली केश नलियों में द्रव ऊपर चढ़ता है और नीचे उतरता है। तो अगर बात करें केशी केस केशिकत्व की, तो इसका नाम केशिकत्व इसलिए पड़ा क्योंकि जो हमारे बाल होते हैं, इन बालों के इतना इन बालों के इतना पतली पतली केश नलियां दोस्तों होती हैं, और जो केश नलियां होती हैं वही पानी सोखती हैं। तो जो हमारा तौलिया होता है, जो हमारा टॉवेल होता है, अगर हम इस तौलियों को देखें तो इस तौलिया में भी क्या हो दोस्तों होगा, इसमें भी क्या होगा, बाल जैसी क्या होती, महीन महीन केश नलियां होती हैं। और इन केश नलियों में क्या होता है, जो पानी होता है वह ये सोखती हैं, ठीक है ना। तो इनमें भी पानी ऊपर चढ़ता है। तो जब तक इन केश नलियों का मुंह खुला रहता है तब तक ये केश नलियां पानी को खूब सोखती हैं, लेकिन जैसे ही ये गंदा होता है, ये मैला होता है, जो पतली पतली केश नलियां होती हैं उन केश नलियों का जो मुंह होता है वो बंद हो जाता है। जब केश नलियों का मुंह बंद हो जाएगा तो जाहिर सी बात है ये केश नलियां अच्छे से पानी को नहीं सोख पाती हैं। तो यहाँ कैपिलरी एक्शन जानते रहिए, ये आप बोलिएगा। आगे कह रहा है कि रात के समय पेड़ के नीचे सोना हानिकारक होता है, क्यों? तो भाई देखो, पेड़ में ऐसा कुछ भूत ऊत वाली बात नहीं होती है, लेकिन इसके नीचे हम नहीं सोते हैं। साथियों आप जानते हैं कि जो पेड़ होता है ये 24 आवर 24 आवर जो पेड़ पौधे होते हैं ये रेस्पायरेशन करते हैं, मतलब ये श्वसन क्रिया करते हैं दोस्तों। और जानते हैं ठीक हमारी तरह ये भी क्या करते हैं, अपनी श्वसन क्रिया में क्या करेंगे दोस्तों, जो ऑक्सीजन होगी इनको अंदर लेंगे दोस्तों, इसको क्या करते हैं, इसको इनहेल करते हैं। जो CO2 होगा दोस्तों इसको क्या करेंगे, CO2 को क्या करते हैं दोस्तों, यहां पर देखिए इसको आउट करते हैं। यानी कि बहुत लोग कंफ्यूज रहते हैं, तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, जो पेड़ पौधे होते हैं ठीक हमारी ही तरह ये क्या करते हैं, ये कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर करते हैं और ऑक्सीजन को अंदर करते हैं। तो ये 24 आवर ऐसा करते हैं। तो देखिए होता ये है कि जब दिन में, इन द डे दोस्तों, दिन के समय क्या होता है, इनमें प्रकाश की उपस्थिति में फोटोसिंथेसिस नामक एक प्रोसेस होता है, इसको हम कहते हैं प्रकाश संश्लेषण। ये ऐसी प्रक्रिया है जिसमें पेड़ पौधे क्या करते हैं, ये पेड़ पौधे कार्बन डाइऑक्साइड और जल की सहायता से दोस्तों, क्या कार्बन डाइऑक्साइड और जल की सहायता से प्रकाश और क्लोरोफिल की उपस्थिति में पौधे अपने भोजन का निर्माण करते हैं। तो दिन के समय जो कार्बन डाइऑक्साइड बन रही है वह तो फोटोसिंथेसिस में इस्तेमाल हो जा रही है। ध्यान से सुनिए, दिन के समय जो कार्बन डाइऑक्साइड बनती है वह फोटोसिंथेसिस अर्थात पौधों के भोजन बनने की प्रक्रिया में इस्तेमाल हो जाती है, लेकिन रात में जो कार्बन डाइऑक्साइड बनती है, रात में पौधों में प्रकाश की अनुपस्थिति में फोटोसिंथेसिस नहीं होता है। तो रात के समय जो कार्बन डाइऑक्साइड पौधे उत्पन्न करते हैं अपनी श्वसन क्रिया में, उसका यूज नहीं हो पा रहा है और वह कार्बन डाइऑक्साइड पौधे के चारों तरफ, इसके चारों तरफ फैली होती है, यहाँ गर्माहट लगती है। तो इसलिए कहते हैं अगर हम यहाँ पर सोएँगे तो कार्बन डाइऑक्साइड हमको ज्यादा मिलती है और ऑक्सीजन हमको कम मिलती है। ये कॉन्सेप्ट ध्यान देना, भूत प्रेत वाली कोई बात यहाँ पर नहीं होती है। अलग बात अगर कोई आपसे कहे तो आप मत मानना उसकी बात को। चलिए आगे बढ़ते हैं। 14 नंबर, चंद्रमा के तल से आकाश कैसा दिखाई देता है? दोस्तों मैंने अभी आपसे कहा था कि प्रकाश का प्रकीर्णन मतलब कि जब प्रकाश निकलता है सूर्य से, जब प्रकाश निकलता है सूर्य से और वह पहुँचता है हमारे वायुमंडल में, तो हमारे वायुमंडल में बहुत सारे धूल के कण होते हैं। ओके, प्रकाश इन धूल के कणों पर पड़ने के बाद फैल जाता है, हर दिशा में फैल जाता है दोस्तों। तभी हमको कहा था वॉयलेट अधिक फैलता, पर दुर्भाग्य से जो वॉयलेट है उसका परसेंट कम है नीले के कंपेयर में, नीला जो है परसेंट में अधिक है, तो नीला अधिक फैल जाता है, तो आकाश हमारा यहाँ से हमको दिखता है नीला, क्योंकि चारों तरफ क्या है, धूल के आवरण है, उन्हीं धूल पर क्या है, ये रंग फैला हुआ है। लेकिन अंतरिक्ष में भैया धूल नहीं है, अंतरिक्ष में क्या है, निर्वात है। ये मैं समझा कि वहाँ भी धूल है, तो अंतरिक्ष में निर्वात है, वहाँ कोई धूल धक्का नहीं है। और इसीलिए, और इसीलिए कहते हैं कि अंतरिक्ष में जब धूल नहीं है तो प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं होगा। अगर प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं होगा तो बहुत छोटी सी बात है कि वहाँ पर कभी भी रंग नहीं फैलेगा और आकाश आपको काला दिखाई देता है। जब रंग नहीं फैलता, जब कोई रंग फैलेगा ही नहीं तो आकाश काला दिखाई देगा। ओके, देखिए आगे सो दिया है कि तूफानी मौसम में, तूफानी मौसम के बादलों के बीच बिजली चमकने के देर बाद गर्जना सुनाई देती है। दोस्तों अगर मैं बात करूँ यहाँ पर देखिए, इसको हम लाइटनिंग बोलते हैं दोस्त। लाइटनिंग मतलब आकाशीय बिजली। आकाशीय बिजली समझ लीजिए एक प्रकार का जो है हमारे लिए अभिशाप है। जब बादल पानी से भरे होते हैं, जब बादल पानी से भरे होते हैं तो वह उड़ते हैं। आकाशीय बादल जब पानी से भर, भरे होते हैं तो आपस में टकराते हैं। जब बादल आपस में टकराएँगे तो उन बादलों में क्या होता है दोस्तों, उस समय उन बादलों में घर्षण होता है, फ्रिक्शन होता है। आप जानते हैं घर्षण से क्या उत्पन्न होता है, आवेश। तो बादलों के घर्षण से उत्पन्न भारी मात्रा में आवेश बहुत तेजी के साथ धरती पर आता है। जब ये आवेश धरती पर आता है तो इसी को हम आकाशीय बिजली कहते हैं। आप सबको पता होगा कि अगर देखा जाए जो प्रकाश की चाल होती है सबसे अधिक निर्वात में होती है और निर्वात से केवल 0.3 परसेंट कम दोस्तों कहाँ होती है? वायु में होती है। तो प्रकाश की चाल जो होती है ये लगभग दो लाख निन्यानवे हजार समथिंग दोस्तों क्या होती है, किलोमीटर पर सेकंड होती है। लेकिन अगर वहीं देखा जाए तो दोस्तों जो अगर देखा जाए वायु में, तो वायु में जो प्रकाश की चाल होती है लगभग कितनी होती है, लगभग दो लाख सत्तर हजार के आसपास दोस्तों। कितनी? दो लाख सत्तर हजार किलोमीटर के आसपास। लेकिन जो वायु की जो वायु जो ध्वनि होती है उसकी चाल कितनी होगी वायु में? 332 मीटर पर सेकंड, मतलब बहुत कम होती है कंपेयर टू लाइट। यानी कि प्रकाश की चाल से ध्वनि की चाल बहुत कम होती है, बहुत ही कम होती है। इसीलिए जब आकाशीय बिजली चमकती है तो बिजली जो होती है दोस्तों, जो, जो, जो है, जो प्रकाश होता है वो पहले आ जाता है। प्रकाश आने के कुछ सेकंड बाद तब उसकी ध्वनि सुनाई देती है। ये बात आप ध्यान देना। ये पंद्रह पॉइंट है जिस पर डिस्कस किया हम सभी ने। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आए होंगे, आपको अच्छे लगे होंगे। सभी को धन्यवाद। जय हिंद।